फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel excellence by A P S पर। मैं A P S आपका स्वागत करता हूं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं World G.K के part-12 के बारे में। इससे पहले मैं पार्ट 11 फर्स्ट से लेकर 11 के बारे में डिस्कस कर चुका हूं। यदि वो वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक दे रखा है, वहां से जाकर वो वीडियो आप देख सकते हैं। इन क्वेश्चंस में जो ये क्वेश्चन सारे आपको नोट करते जाने हैं, जिससे कि लास्ट टाइम आप अच्छे से रिवाइज कर पाएँ। इन क्वेश्चंस में जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे मैं आपको बताता जाऊंगा, और जो भी क्वेश्चन आपके लास्ट ईयर के पेपर में आ चुके हैं वो भी बताता जाऊंगा। जो क्वेश्चन आपके इस बार के लिए इंपॉर्टेंट है वो भी बताऊंगा। जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे उनके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताने होंगे, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस होती रहे और सिंपल से क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। ठीक है, तो आइए बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं और दोस्तों के, जिससे कि वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके, और दोस्तों के साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें और चैनल के सब्सक्राइबर्स है ना बढ़वाने की कोशिश जरूर करें, जिससे कि मैं आपकी ऑनलाइन क्लास बहुत जल्द ही ले सकूं यूट्यूब पर। तो आइए करते हैं क्वेश्चंस को। क्वेश्चंस को नोट करते जाएंगे आप सभी। ये एक्सीलेंस और Modal SchoolEntrance Exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। So English medium Hindi medium दोनों ही तैयार कर लीजिए, क्योंकि इंग्लिश मीडियम में एम पी जी के World G.K नहीं दे रखा है, इस वजह से हिंदी मीडियम वालों से ही कंप्लीट करना होगा। क्वेश्चन आपके दोनों लैंग्वेज में आएंगे। हड़प्पा सभ्यता की ईंटों के निर्माण का अनुपात क्या था? जो हड़प्पा सभ्यता में ईंटें निर्माणित की गई थी उनका जो अनुपात था वो क्या था? चार अनुपात दो अनुपात एक। इसका जो बी ऑप्शन है वो सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Question number 222, मृतकों का टीला हड़प्पा सभ्यता के किस प्रास्थल को कहा गया है? तो ये जो है ना आपके मोहनजोदड़ो को कहा गया है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next question number 223, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो आर्य शब्द का जो है ना शाब्दिक अर्थ वो है आपका श्रेष्ठ या कुलीन। इसका जो सी ऑप डी ऑप्शन है वो सही आंसर है, श्रेष्ठ या कुलीन, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Question number 224, Jain धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है महावीर स्वामी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next, और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आ चुका है, जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक का, है ना। सो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट, Question number 225, भगवान बुद्ध को किस स्थान पर ज्ञान का प्राप्त हुआ, ज्ञान प्राप्त हुआ? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, बौद्ध गया में। Bodh Gaya is the right answer and important question, so learn now and write now. Question number 226, Maurya साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य साम्राज्य की जो है ना स्थापना, वो आपकी स्थापना की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। बी ऑप्शन इसका भी राइट है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next question number 227, Kanishka द्वारा शक संवत की शुरुआत कब की गई थी? तो कनिष्क द्वारा शक संवत की जो है ना शुरुआत 78 ईस्वी में की गई थी। ये ऑप्शन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 228, सर्वाधिक सोने के सिक्के किस काल में चलाए गए? तो ये जो सिक्के हैं वो आपके गुप्त काल में चलाए गए। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next question number 229, यूरोपीय भाषा में अनुवादित प्रथम भारतीय ग्रंथ कौन सा था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, अभिज्ञान शकुंतलम। इसका बी आंसर सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next 230, सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ से मिलता है? तो इसका जो पहला उल्लेख है वो मिलता है आपका एरण अभिलेख। एरण अभिलेख इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next 231, चूना पत्थर की चट्टान कायांतरित हो जाती है तब बनती है, तब कौन सी चट्टान बनती है? संगमरमर। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ चुका है। So learn now and write now. Next 232, विश्व के सबसे बड़े मीठे पानी की झील कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन इंपोर्टेंट है, आ चुका है आपके एग्जाम में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आपका option C, Lake Superior. Lake Superior is the right answer and important question. So learn now and write now. ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है, इस बार के लिए भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट 233, निम्नलिखित में से कौन सबसे चमकदार ग्रह है? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में आ चुका है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 2021 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। Option A Mercury, option B Venus, option C Neptune, option D Mars. इसका करेक्ट आंसर जो भी होगा वो आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। नेक्स्ट Question number 234, Bharat और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो भारत श्रीलंका के बीच में जो है ना खाड़ी है, उसका नाम आपको बताना है कौन सा है। मन्नार की खाड़ी, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। भारत और है ना श्रीलंका के बीच में मन्नार का खाड़ी है। नेक्स्ट 235, बम्बई हाई क्या है? सारे क्वेश्चंस को लिखते जाएंगे सभी बच्चे, जिससे कि आप लास्ट टाइम अच्छे से रिवाइज कर पाएँ। बम्बई हाई क्या है? तो बम्बई हाई जो है ना तेल क्षेत्र है। क्या है? तेल क्षेत्र। ये बी ऑप्शन इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 236, भारतीय प्रमाणिक समय एवं ग्रीनविच मध्य समय का अंतर पाया जाता है। कितना अंतर पाया जाता है? इसका जो बी ऑप्शन है प्लस फाइव वन बाई टू घंटा, इसका सही आंसर है बी ऑप्शन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next 237, Jamshedpur किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो जमशेदपुर जो है ना किस नदी के किनारे अवस्थित है? इसका जो ऑप्शन सी है स्वर्ण रेखा एवं खरकाई नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Question number 238, Bhakra Nangal बांध किस नदी के ऊपर बनाया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी सतलज नदी के किनारे। कहाँ पे बनाया गया है? सतलज नदी के किनारे। ठीक है, इसका जो डी ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next question number 239, Bharat की कुल जनसंख्या में बिहार की जनसंख्या का क्या प्रतिशत है? तो इसका जो प्रतिशत है वो है 8.58%। इसका सही आंसर है डी ऑप्शन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Next question number 240, Bharat के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो ये जो जनसंख्या घनत्व है वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है बिहार में। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. इस तरह से World G.K का पार्ट 2 हमने कंप्लीट कर लिया है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके, और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल के सब्सक्राइबर्स बढ़वाने की कोशिश ज़रूर करें, जिससे कि मैं बहुत जल्द आपकी ऑनलाइन क्लास वो सॉरी हाँ ऑनलाइन क्लास आपकी ले सकूँ। ठीक है, तो इस जो भी क्वेश्चन आपसे पूछे उनके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताने हैं। ठीक है, जय हिंद फ्रेंड्स, जय Hind students, thank you for watching. मिलते हैं पार्ट, अ, 13 World G.K.